CLASS 4 के मैं सारे बच्चों का इस सेशन में स्वागत करता हूँ। आज का वीडियो क्लास जो है आप लोगों का साइंस का चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है POLLUTION, उसके बारे में हम लोग आज बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। प्रदूषण आप देख रहे हैं, प्रदूषण आपके आसपास दिखाई देता है। एयर POLLUTION है, वाटर POLLUTION है और SOIL POLLUTION है। बहुत तरह के POLLUTION के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। जैसा कि आपके चैप्टर में इसके बारे में बहुत सारे डिटेल्स में दिया हुआ है, तो एक बार स्टार्ट करते हैं और मैं आशा करता हूं कि आप लोग इसे ध्यान से सुनिएगा और साथ में मैं इसका पीडीएफ आपको ग्रुप में मिल जाएगा और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो भी आप लोगों को ग्रुप में मिल जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं और आप इसको ध्यान से सुनिए, ठीक है। आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको जानने को मिलेगा। ऐसा नहीं है, पिछले चैप्टर में आपने POLLUTION के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा था, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री और इसका नाम है POLLUTION। और POLLUTION के बारे में कुछ डिटेल मैं यहाँ बता दूं। Environment is compromise all the living and non-living things that occur naturally on the earth. It include human beings, animal, plant, river, soil, etc. देखिए यहाँ बात किया गया है हमारा इन्वायरमेंट के बारे में। इन्वायरमेंट क्या होता है? Environment, everything surrounding us is called environment. हमारे आसपास की जो भी चीजें हम देखते हैं वो सारी चीज क्या है? इन्वायरमेंट है। चाहे वह लिविंग थिंग्स हो, चाहे वह नॉन लिविंग थिंग्स हो, ये सारे हमारे इन्वायरमेंट के अंतर्गत आते हैं। जैसे कि एनिमल्स हैं, जितने मैं बता दूं एनिमल्स, जितने सारे एनिमल्स हैं, जितने सारे प्लांट हैं, रिवर्स, जितनी नदियां हैं, मिट्टी, हमारी मिट्टी है, ये सारे क्या हैं? हमारे इन्वायरमेंट के पार्ट्स हैं। और इन्हीं के POLLUTION के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जानेंगे और समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हार्म टू द इन्वायरमेंट, हमारे जो है इन्वायरमेंट किस प्रकार से क्षतिग्रस्त हो रहा है, किस प्रकार से हार्म हो रहा है, इसके बारे में मैं थोड़ी सी इंट्रोडक्शन आप लोगों को बताता हूं, ठीक है। Living things depend on the environment. देखिए एक चीज आप, आप हमेशा याद रखिए कि आज जो हम लिविंग, हम लोग क्या है, लिविंग थिंग्स है, प्लांट्स क्या है, लिविंग थिंग्स है। यह सारी लिविंग थिंग्स जो होती है किस पे डिपेंड है? इन्वायरमेंट पे डिपेंड है। सारे ये है इन्वायरमेंट पे डिपेंड है फॉर देयर सर्वाइवल, यानी जिंदा रहने के लिए ये सारे लोग इन्वायरमेंट पे ही डिपेंड रहते हैं हम लोग, ठीक है। But over a Over the year growth in the population and many human activity have harm the environment. मैं बात करूँ तो आखिर ये इन्वायरमेंट क्यों हार्म हुआ है, क्यों इतना क्षतिग्रस्त हुआ है, यह हमारे एक्टिविटी। देखिए लिविंग थिंग्स ही तो कुछ करते हैं ना, नॉन लिविंग थिंग्स तो बेचारे क्या करेंगे। तो सारे जो है इन्वायरमेंट जो है हमारे बिहेवियर्स, देखिए ऑन मैं जानता हूँ नॉन लिविंग थिंग्स भी करते हैं, लेकिन वह केमिकल हम ही लोग बनाते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। तो मैं यह कह रहा हूँ कि हमारे एक्टिविटी की वजह से ही आज हार्म कौन हुआ है, हार्म इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट जो है क्षतिग्रस्त हो रहा है। देखिए कितनी गाड़ियां चलती हैं, गाड़ियां से निकला हुआ धुआं हमारे इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ाता है। हम लोग बहुत सारे फैक्ट्रियों से निकल निकला हुआ धुआं आज ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ा के रखा हुआ है। इतनी टेम्परेचर बढ़ जाती है दिन पर दिन, क्या हो रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ते ही जा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा tree are cut on a large scale to build house and growth crops for increasing population. जैसे जैसे क्या है जनसंख्या बढ़ रही है, इंसान क्या कर रहा है, अपने रहने के लिए पेड़ पौधों को काट करके वहां अपना घर बना रहा है, बिल्डिंग हाउसेस, बिल्ड हाउसेस, यानी अपने पेड़ पौधों को काट करके वहां पे घर बना रहा है, पेड़ पौधों को काट करके जो है क्रॉप्स उगा रहा है। तो देखिए पेड़ पौधे हमारे इन्वायरमेंट के मुख्य घटक है, यानी पेड़ पौधे जो है इन्वायरमेंट को सबसे ज्यादा जो है उसको सुरक्षित रखते हैं, उसको जो है बेनिफिट्स देते हैं। और हम पेड़ पौधों को काटे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, तो ये सारी चीजें हैं। एज ए रिजल्ट इससे क्या हो रहा है, the earth is not as green and beautiful as before. तो हमारी इस कटाई की वजह से पृथ्वी पहले जैसा ग्रीन और ब्यूटीफुल अब नहीं रहा, ठीक है। Cutting of tree has made many animals homeless. यहाँ तक कि जब हम जंगलों को काटते हैं तो जंगलों में रहने वाले जानवर क्या हो जाते हैं, होमलेस हो जाते हैं, बेघर हो जाते हैं। क्योंकि कुछ जानवर होते हैं जंगली जानवर, वाइल्ड एनिमल, वो क्या जंगल में रहते हैं। अब उनको काट देने से क्या होता है, वो लोग तो होमलेस हो गए ना, वो लोग अब कहाँ जाएंगे। तो the level of carbon dioxide in the air has increase. और यहाँ तक कि क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हमारे इन्वायरमेंट में बढ़ रही है दिन पर दिन। हर चीज को जला रहे हैं, गाड़ियों से निकला हुआ धुआं, फैक्ट्री से निकला हुआ धुआं, जो भी चीजें हम जलाते हैं, इन सब चीजों से क्या है, इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है। The number of vehicles and factory are also increase. और पॉपुलेशन बढ़ा है तो व्हीकल्स, लोग गाड़ियां खरीद रहे हैं, फैक्ट्रियां नई नई खुल रही हैं, इनसे निकला हुआ कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड के लेवल को बढ़ा रहा है, इंक्रीज कर रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड के लेवल जो है इन्वायरमेंट पे दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे कि आप, आप लोग देख रहे हैं कितना धुआं निकल रहा है इस फैक्ट्री में से, यहाँ से देख रहे हैं सारे धुआं, ये सब क्या है, सारे कार्बन डाइऑक्साइड है।
तो देख लेते हैं क्या है POLLUTION, या इसको आप लोग पढ़िए जरूर, ठीक है। मैं, मैं कुछ चीजें बताता चलता हूँ। तो देखिए POLLUTION अगर बात करें तो एयर POLLUTION, जैसे कि SOIL POLLUTION, water POLLUTION, ये सारे POLLUTION हमारे ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से हो रही है। तो what is pollutants क्या है? Pollutants क्या है? वह सबस्टांस जो रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए? इन्वायरमेंट के नुकसान के लिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है harmful substance that pollute air, water and land are called pollutants. यानी कि वह हार्मफुल, वह जो है हानिकारक चीज जो हमारे इस इन्वायरमेंट को नुकसान पहुँचा रहा है, उस हानिकारक चीज को ही कहते हैं pollutants, ठीक है। आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा भी था। एयर POLLUTION, एयर POLLUTION की बात करूँ, mix of harmful substance with air is called air POLLUTION. यानी हवा के साथ अगर कोई किसी भी तरह का हार्मफुल, हार्मफुल सबस्टांस उसके साथ मिल जाता है तो एयर को पोल्यूट कर देता है, उसे हम लोग एयर POLLUTION कहते हैं। कॉज ऑफ एयर POLLUTION क्या क्या हो सकते हैं, इसके कारण एयर POLLUTION के क्या क्या कारण हो सकते हैं? We cut down the tree in the large amount, हम लोग बहुत ज्यादा पौधों को काट रहे हैं, किस लिए? लकड़ियों को लेने के लिए। वुड is use for, हम लोग लकड़ियों का इस्तेमाल आजकल चेयर, टेबल, देखिए हरे पौधों को नहीं काटना चाहिए, जो पौधे सूख गए हैं ठीक है, उनको काट करके आप बना सकते हैं या उसको ईंधन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो हरे पौधे हैं उन्हें नहीं काटना चाहिए, ठीक है। आपने पढ़ा डिफॉरेस्टेशन, यानी cutting down of the tree on the large scale is called deforestation. Deforestation का मतलब हो गया यहाँ पे डी लग गया, यानी कि फॉरेस्टेशन का मतलब होता है पौधों को लगाना, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, यानी कि the cutting down of tree on the large scale is called deforestation, ठीक है। तो डिफॉरेस्टेशन हम लोग कहते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पे और बहुत सारे कारण दिए गए हैं, आप इसको पढ़िए। बर्निंग ऑफ फ्यूल, तेल को जलाने से निकलता है। Dirty smoke coming out from the factory, factory से निकला हुआ, अ, बहुत ही क्या होता है गंदा धुआँ हमारे एयर को क्या कर रहा है, पोल्यूट कर रहा है। इसके अलावा, अ, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे increase of carbon dioxide in the air while lead of air POLLUTION, ये सारे देखिए एयर POLLUTION मेनली होता है कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने से, आप इसको जरूर पढ़िए। Eruption of volcanoes release smoke into the air, यहाँ तक कि जब कोई वोल्केनो, जब कोई वोल्केनो जब ज्वालामुखी जब फटती है तो उसमें से भी बहुत सारा धुआँ निकलता है जिससे हमारा एयर पोल्यूट होता है, ठीक है। इसके बाद effect of air POLLUTION, air POLLUTION की वजह से क्या-क्या इसके प्रभाव हो सकते हैं, देखिए क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं। Smoke and harmful gas can cause asthma and lungs cancer. अब देखिए हम सांस तो अगर हम स्वस्थ हवा सांस के रूप में नहीं लेंगे तो वह हवा हमारे फेफड़े से हमारे, अ, लंग्स हमारे फेफड़े में जाएगा तो उसको नुकसान पहुंचाता है ना, तो इससे क्या हो सकता है आपको लंग्स कैंसर, यानी कि लोगों को जो है एयर POLLUTION की वजह से अस्थमा का बीमारी हो हो जाता है, लंग्स कैंसर हो जाता है, ठीक है, फेफड़ा का कैंसर हो जाता है। किस अगर हवा स्वस्थ रहेगी तो ये सब नहीं होगा, लेकिन हवा क्या है, डर्टी हो गया है, एयर POLLUTION हो गया है। Air pollution can cause blood cancer, यहाँ तक कि ब्लड कैंसर भी हो जाती है, क्योंकि जो हम ऑक्सीजन लेते हैं वह हमारे कहीं ना कहीं जा करके ब्लड के साथ मिलता है और मिलने के बाद हमें क्या उसको अगर वह हवा जो है गंदा रहेगा तो उसके जो पोल्यूटेंट्स होंगे हमारे रक्त के साथ मिल करके उसे भी क्या करते हैं, पोल्यूट बनाते हैं और इससे हार्ट डिजीज और ब्लड कैंसर की बीमारियाँ हो सकती है। इट कैन ऑल्सो कॉज क्या होता है, डेड चेस्ट, यानी आप देखिएगा क्या होते हैं, हेड चेस्ट यानी कि आपके आपकी स्किन पे जो होती है काला काला धब्बा पड़ गया, ठीक है। आई इरिटेशन, और आँखों में जब धुआँ जाता है देखिए आई इरिटेशन होने लगता है, आँख जलने लगता है। तो इस तरह की चीजें आप लोग, आप लोग को होता है किसकी वजह से, सब एयर POLLUTION की वजह से। अब आते हैं LAND POLLUTION बोलिए या SOIL POLLUTION बोलिए, इसके बारे में पढ़ते हैं। Mix of harmful substance in the soil is called LAND POLLUTION, यानी कि जिस प्रकार से हवा में गंदगी मिलकर हवा को POLLUTION पोल्यूट करती है, उसी प्रकार मिट्टी में जो हानिकारक जो पदार्थ हैं वह मिट्टी के साथ मिलकर क्या करते हैं, LAND POLLUTION यानी कि SOIL POLLUTION को की उत्पत्ति करते हैं। अच्छा, क्या क्या हो सकता है SOIL POLLUTION के कारण, देखिए आप क्या क्या हो सकता है। कटिंग ऑफ ट्री, मैंने बताया कि tree are cuts to build houses and offices in the city and towns. देखिए मेन कॉज है कि आप क्या करते हैं, पौधों को काटते हैं, पौधों को काटने से भी क्या होता है, यह LAND POLLUTION होता है। They are also cut down of their wood, उनकी लकड़ियों को काटने से भी इस तरह के POLLUTION हो सकते हैं। इसके बाद देखते हैं यूज ऑफ पेस्टिसाइड, यानी आप क्या करते हैं, कीटनाशक, कीटनाशक क्या करते हैं, आप अपने फसलों को अच्छा करने के लिए ज्यादा से ज्यादा कीटनाशक उसमें डालते हैं। वह कीट, कीटनाशक क्या होता है, मिट्टी में मिल जाता है और मिट्टी में मिल करके क्या करता है, SOIL को पोल्यूट करता है। इसके अलावा आप क्या करते हैं, फर्टिलाइजर्स होते हैं, soil waste, soil waste such as cans and plastic bottles also called land pollution. आप क्या करते हैं, प्लास्टिक का बैग, जो प्लास्टिक की चिमकी होती है, उस बैग को लाए, इसमें से ला करके उसे फेंक दिए। अभी क्या हो गया, यह जो है फेंकने से यह क्या हो गया, यह मिट्टी में जाकर के, मिट्टी में यह सड़ा गला, सड़ा गलने के बाद क्या हुआ, यह मिट्टी में इसके अवशेष मिल गए और इससे क्या हुआ, SOIL POLLUTION हो गया, मिट्टी जो है पोल्यूट हो गई। Waste from industry also cause LAND POLLUTION, यहाँ तक कि फैक्ट्रियों से निकला हुआ जो मलबा होता है उससे भी क्या है, SOIL पोल्यूट हो रहा है, जो है मिट्टी जो है, मिट्टी जो है पोल्यूट हो रही है।
ठीक है, प्रदूषित हो रही है। इफ़ेक्ट ऑफ़ LAND POLLUTION, अब इसके प्रभाव क्या होंगे? अब ऑफ कोर्स जब इसके प्रभाव तो होंगे ही ना, LAND POLLUTION होगा तो इसका प्रभाव क्या हो जाएगा, देखिए insect and animal gather around poles of a dirt on the land and spread germs and disease. देखिए इसकी वजह से क्या होगा, और कोई केमी-, कोई, कोई भी, किसी भी तरह के कोई केमिकल्स मिट्टी में मिलता है या कोई भी चीजें सड़ी गली मिट्टी में चली जाती है, उससे क्या होता है, बहुत सारे इंसेक्ट, जो इंसेक्ट पहली बात है जो इंसेक्ट मिट्टी में रहते थे उनका घर क्या हो गया, उजड़ गया, वो केमिकल्स के साथ वो मर गए। और क्या हुआ, यहाँ तक कि कुछ ये सड़ी गली सड़ी गली चीजों से उसमें जर्म्स पैदा हो गए, जर्म्स क्या हो गए, चारों तरफ फैल गए और उससे बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती है। Chemicals and fertilizers and pesticide are harmful use for useful bacteria living in the soil. देखिए कुछ मिट्टी में लाभदायक बैक्टीरिया जैसे राइजोबियम, ठीक है, ये सब राइजोबियम क्या होते हैं, ये सब, अ, प्रोटीन, अ, देते हैं हमारे पौधों को। तो इस तरह के जो लाभदायक बैक्टीरिया हैं जो क्या करते हैं, जो हमारे मिट्टी को बचाते हैं, मिट्टी को उर्वरा शक्ति बढ़ाते हैं, वो केमिकल ये फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड की वजह से वो लोग भी मर जा रहे हैं। से मिट्टी क्या हो रही है, नुकसान, मिट्टी को नुकसान हो रहा है, मिट्टी में क्या हो रहा है, नाइट्रोजन की कमी हो जा रही है, ठीक है, क्योंकि ये बैक्टीरिया जो लाभदायक बैक्टीरिया होते हैं ये लोग हमारे मिट्टी की रक्षा भी करते हैं, ठीक है। व्हेन दिस बैक्टीरिया डाई, जब ये बैक्टीरिया ही मर जाएँगे, the quality of soil is reduce, मिट्टी का क्वालिटी क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये क्योंकि लाभदायक बैक्टीरिया पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर की वजह से मर जाते हैं। और जैसे देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कितना गंदा जो है मलबा जो है इस पानी में गिरा। अब यानी कि हम लोग अगला हम लोग का होगा वाटर POLLUTION के बारे में, वाटर किस तरह से जो है गंदा हो रहा है। देखिए mixed of harmful substance in the water is called water POLLUTION, यानी, यानी मिट-, यानी पानी के साथ मिलने वाला जो हार्मफुल सबस्टांस, हानिकारक चीज, जो पदार्थ, हानिकारक पदार्थ जो पानी के साथ मिल जाती है और पानी को गंदी बनाती है, उसे हम लोग वाटर POLLUTION कहते हैं। इसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं, अब देखिए कॉज, कैसे पानी जो है पोल्यूट हो रहा है। Throwing waste such as plastic bag, plastic bag को आप फेंक देते हैं, ठीक है, कार्टून्स को आप पानी में फेंक देते हैं रिवर में, तो इससे वाटर POLLUTION हो जाता है। इसके अलावा washing cloth and bathing in the river and ponds also lead water POLLUTION। यहाँ तक कि आप कपड़ों को ले आकर के, अ, स्वच्छ तालाब में धोते हैं, उसमें नहाते हैं, इससे भी कहीं ना कहीं जो है वाटर POLLUTION हो रहा है। Some industry are situated on the bank of river, कुछ ऐसी भी, अ, बहुत सारे फैक्ट्रियाँ हैं जो नदी के किनारे ही अपना जो है उनका जगह बना हुआ है, नदी के किनारे ही अपने आप को एस्टेब्लिश किए हुए हैं। उन लोगों के फैक्ट्री से निकला हुआ मलबा वो भी कहीं ना कहीं जाकर के पानी में गिरता है, जिससे पानी पोल्यूट हो रहा है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे the water of this river get polluted when harmful substance are release into it, जब हार्मफुल सबस्टांस इसमें मिल जाता है।
इसके इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकते हैं? अब ऑफ़ कोर्स इसका भी कोई इफ़ेक्ट होगा। देखिए many harmful germs grow in the polluted water. अगर पानी गंदा होगा तो उसमें बहुत सारे जम्स का जन्म होगा, बहुत सारे क्या होंगे, बहुत सारे जम्स उसमें, बहुत सारे बैक्टीरिया, वायरस, फंगी उसमें होंगे और वह क्या करेंगे, वैसा पानी पीने से आपको क्या क्या बीमारियाँ हो सकती है, आपको टाइफाइड हो सकता है, डायरिया हो सकता है और डायनेस्ट्री नामक बीमारियाँ भी हो सकती है। इस तरह की बीमारियाँ आपको जो है क्या है, गंदा पानी पीने से आपको हो सकता है, ठीक है। तो इसके अलावा the harmful chemicals in the polluted air can take by the plants and water animal. यहाँ तक कि देखिए, जब पानी गंदा होगा तो वह पानी पौधों के जड़ों से पौधों में पहुंचेगा, जिससे पौधे क्या हो सकते हैं, डेड हो सकते हैं, मर जाते हैं। यहाँ तक कि कुछ ऐसे भी वाइल्ड एनिमल होते हैं जो नदियों के किनारे जा करके उसका पानी पीते हैं। अब नदियों में केमिकल मिला हुआ है, वो केमिकल युक्त पानी जो पियेंगे तो उससे भी क्या होगा, उनका डेथ हो जाएगा। पानी में रहने वाले मछलियां जब ये केमिकल्स उनके पास जाएंगी, जब वो पानी में मिल जाएंगी, उनसे उनका भी नुकसान होता है और वो भी मर जाती हैं, ठीक है। तो ये सारे नुकसान हैं। इस वजह से if we drink polluted water we may fall sick. अगर हम गंदा पानी पीते हैं तो हम बीमार पड़ जाते हैं। और वेस्ट के बारे में पढ़ते हैं। वेस्ट कितना प्रकार का होता है? वेस्ट दो प्रकार का होता है, एक है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, एक नॉन बायोडिग्रेडेबल। अच्छा, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट क्या होता है? वैसा वेस्ट जैसे हमारे घर में सब्जियां आती है, उसके छिलके, उसको काट खोट कर जो हम वो वो है क्या है, बायोडिग्रेडेबल। क्यों है? क्योंकि वो जो हम ला करके बाहर फेंकते हैं तो वह सड़ गल करके कहीं ना कहीं वह मिट्टी में मिल जाता है। लेकिन कुछ ऐसे भी बायोडिग्रेड नॉन बायोडिग्रेडेबल है जैसे प्लास्टिक। और प्लास्टिक को आप मिट्टी में फेंक देते हैं तो वह अब जल्दी से मिट्टी के साथ नहीं मिलता, वह कई साल, हजारों साल बाद उसे वैसा का वैसे ही रह जाता है, तो वह नॉन बायोडिग्रेडेबल है। जैसा कि मैंने आपको पिछले क्लास में बताया भी था, एक बार सुन लेते हैं। वेस्ट पहले, waste is unwanted material which is no longer for any use. Waste किसे कहते हैं? वेस्ट हम लोग कहते हैं, हम लोग बोलते हैं ना वेस्ट पेपर है, जैसे आप लोग कोई पेपर देखते हैं वेस्ट पेपर, तो वेस्ट क्या होता है? वैसा चीज, वैसा मटेरियल जिसका इस्तेमाल अब नहीं होने वाला है, उसे हम लोग वेस्ट कहते हैं। Waste can be biodegradable and non biodegradable. Waste दो प्रकार का होता है, एक है बायोडिग्रेडेबल, एक नॉन। दोनों के बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं साग सब्जी या टमाटो, यहाँ पे ये सारी चीजें जो भी है, ये जो है बायोडिग्रेडेबल है। क्यों बायोडिग्रेडेबल है? क्योंकि ये ये कहीं ना कहीं जा करके सड़ करके गल करके मिट्टी में मिल ही जाएंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए आप, ये जो चीजें आप देख रहे हैं ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, यह जल्दी से डिग्रेडेबल नहीं होते हैं, जल्दी से सड़ते गलते मिट्टी में नहीं मिलते, इसीलिए यह नॉन बायोडिग्रेडेबल है। चलिए इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं। क्या है biodegradable waste? Biodegradable waste are Those that can break down naturally and decompose easily, यानी कि बायोडिग्रेडेबल वे वेस्ट हैं जो जल्दी से क्या होते हैं, ब्रेक डाउन होता है, टूट जाते हैं नेचुरली अपने आप, और क्या होते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं आराम से, माने इजिली डिकम्पोज होकर मिट्टी में मिल जाते हैं। जैसे पेपर कार्डबोर्ड, आप पेपर फेंकिएगा, बरसात होगी, बरसात में गड़ सर कर गड़ कर के मिट्टी में मिल ही जाता है। बनाना पिल्स, जो केले का छिलका होता है, ये सम एग्जाम्पल है किसके, बायोडिग्रेडेबल के। अब नॉन बायोडिग्रेडेबल आप देखिए, non biodegradable waste do not break down and mix in the soil, ये जल्दी से टूटते नहीं है, ब्रेक डाउन नहीं होते और ना ही जल्दी मिट्टी में मिलते हैं। दे डैमेज द इन्वायरमेंट, ये हमारे इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाते हैं। इसके एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, टायर्स, जो टायर्स होते हैं जल्दी नहीं सड़ते गलते। प्लास्टिक, जो प्लास्टिक का बैग, जो प्लास्टिक के जो भी कंपोनेंट्स हैं वो भी जल्दी से नहीं सड़ते हैं गलते हैं। ये सब non biodegradable. Electronics components and metallic parts, कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स हैं वो सब भी क्या होते हैं, नहीं मिलते हैं मिट्टी के साथ और जल्दी से सड़ते गलते नहीं है। तो ये था हम लोगों का बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल के बारे में। और बहुत सारे pollution, water pollution, air pollution, soil pollution के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारियां हासिल की। मुझे आशा है कि POLLUTION का ये चैप्टर आपने अच्छा से सुना होगा और इसको जो पीडीएफ है आप इसको अच्छा से पढ़िए एक बार, जो भी चीज़ें हैं इसको याद करिए, जो खास करके पिंक कलर का दिया हुआ है इन सब चीज़ों को आपको याद करना है, ठीक है। इसके अलावा हम लोग आगे बढ़ते हैं तो हम लोग थ्री आर के बारे में पिछले क्लास में भी पढ़ाया था, मैं आप लोगों को लिखवाया भी हूँ, तो उसको आप लोग जो है एक बार उसे जरूर देखिएगा। मैं सेम टू सेम वैसे ही है। थ्री आर, रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। यानी रिड्यूस यानी कि जो चीजों का इस्तेमाल आपको जरूरत के हिसाब से करना है। रीयूज, जिन चीजों का आप इस्तेमाल कर लिए, हो सकता है उस मटेरियल को आप कहीं ना कहीं दूसरे, अ, चीजों को रखने में इस्तेमाल कर सकते हैं। और रिसाइकल, रिसाइकल का मतलब है एक ही चीज को कई बार इस्तेमाल करना, ठीक है, नए नए चीजों के रूप में उसको कई बार इस्तेमाल करना। पढ़ लेते हैं थोड़ा बहुत एक बार। देखिए, practices of the three R's of environment, reduce, reuse and recycle. Reduce the, reduce क्या है? Reduce the amount of waste you produce. आप घर में जितना वेस्ट उत्पन्न कर रहे हैं आप उसको रिड्यूस करिए। आप जो है जितने भी सामान आप बेकार ने नहीं होता है वेस्ट कर रहे हैं उसको रिड्यूस करिए, कम करिए, वेस्ट करना कम करिए। Reuse, reuse item instead of throwing them away whenever possible. मतलब आप देखिए कोई चीज रीयूज कर सकते हो। जैसे मान लीजिए कि आप एक, अ, बोतल, आप एक बड़ा सा डब्बा खरीद के लाए हॉर्लिक्स का, अभी हॉर्लिक्स तो खत्म हो गया, तो आप उस डब्बे में चाहे तो किसी भी प्रकार का मसाला, चीनी, बेसन, दालें, बहुत सारी चीजें आप उसमें रख सकते हैं। यानी आपने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे आपने क्या किया, रीयूज किया उसका, ठीक है। तो ये रीयूज के एग्जांपल है। देखिए, empty bottle of jar can be use, can be reuse to store the things in the kitchen, मैंने बताया ना अभी, तो ये है रिसाइकल।
रिसाइकल मैंने बताया था पेपर को कितना बार रिसाइकल कर सकते हैं। पेपर हम लोगों के पास वेस्ट आता है, सात बार उसको हम रिसाइकल कर सकते हैं। हमने आपको बताया सात बार से ज़्यादा रिसाइकल नहीं होता है, लिखवाया भी था, तो आप पढ़ लीजिए यहाँ पे। Recycle used item to make new things, यानी कि आप देखिए मानिए प्लास्टिक का बोतल, इस बहुत सारे प्लास्टिक का बोतल को एक साथ कर करके एक प्लास्टिक का जो है बाल्टी बन गया। तो यानी कि मैंने क्या, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे प्लास्टिक के वेस्ट का गला करके उसको नए चीजों को बनाया गया, यानी उसको रिसाइकल किया गया, ठीक है। यहाँ पे और देखते हैं, recycling is the process of making new things out of the old ones, यानी पुराने चीजों से नए चीजों को बनाना, उसको हम लोग बोलते हैं रिसाइकल, ठीक है। Many of the things you use like paper bags, soda cans, milk cans and meat material such will recycle, ये सारी चीजें जो है रिसाइकल हो सकती हैं। तो आपने ये अभी पढ़ लिया कि रीयूज क्या है, रीड्यूस क्या है, रिसाइकल क्या है, यानी थ्री आर्स के बारे में आपने पढ़ा, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि यह चीजें आपको समझ में आई होगी। तो और थोड़ा सा देख लेते हैं, इन्वायरमेंट को बचाने के लिए कुछ चीजें हम लोग कर सकते हैं, जैसे कि सेव ट्री यानी पौधों को बचाना, सेव एनिमल जानवरों को बचाना, सेव वाटर, सेव इलेक्ट्रिसिटी। आपने पढ़ा भी था कि प्लांट्स को कैसे आप ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाइए, इससे क्या होगा, कम से कम इन्वायरमेंट को जो है नुकसान नहीं पहुंचेगा, इन्वायरमेंट जो है हमारा हमेशा जो है ठीक रहेगा। Do not waste paper, lots of tree are cut down the down to make paper everybody. और आप लोगों को पता है कि जो पेपर बनता है, जो भी किताबें बनती हैं, वह सारे क्या है, कहीं ना कहीं पेड़ की लकड़ियों का इस्तेमाल करके ही बनता है। वैसे ज्यादातर बम्बू ट्री से बनते हैं, ठीक है। Save animal by saving tree, देखिए आप अगर ट्री बचाते हैं तो एनिमल्स का भी सेव होता है। क्यों? क्योंकि ट्री की पत्तियां ही तो एनिमल खाते हैं, तो ये भी है। Cutting down of tree make animal homeless, यहाँ तक कि आप जंगलों को काटते हैं तो एनिमल क्या होते हैं, होमलेस हो जाते हैं, बेघर हो जाते हैं। तो बेघर मत बनाइए, उसको जो है बचाइए। सेव वाटर, देखिए use bucket and mug for bathing. आप मैंने सेव वाटर के बारे में क्लास वन टू थ्री में आप पढ़ते आ रहे हैं। Close the tap when it not use, अगर आप नल को बंद कर दीजिए अब अगर आप उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो यह सारी चीजें आती है। इसके अलावा सेव इलेक्ट्रिसिटी की बात करूं तो आप do not switch on the light during the day. अब दिन के समय तो वैसे लाइट रहती है, मान लीजिए अंधेरा है तो आप लाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जब आप बाहर जाएं तो उसको बंद कर दें। Switch off the computer, TV और radio if you are not using. अगर आप कंप्यूटर या टीवी आप खोल दिए हैं, आप टीवी खोल दिए हैं बाहर चले गए, अब टीवी ऐसे ही चल रहा है, तो this is the waste of electricity, तो आप इलेक्ट्रिसिटी को वेस्ट ना करें, ठीक है। Switch off the lights and fan when you are leave the room. मैंने बताया ना, जब आप रूम को छोड़ के जा रहे हैं या कहीं जा रहे हैं तो आप जो है लाइट को स्विच ऑफ कर दीजिए, ठीक है। Unplug the charger of mobile phones, laptop and cameras when they are not in use. यानी कि अगर आप जैसे मान लीजिए चार्जर आप नहीं लगाएँ, चार्जर लगा छोड़ दिए, मोबाइल नहीं लगाए, तो ऐसा मत करिए। लैपटॉप का लैपटॉप आप लेके चले गए और चार्ज में अभी तक लगा हुआ है चार्जर, तो वो सब नहीं, उन सबको निकाल कर रख दीजिए। तो ये सब आप इस तरह से चीज़ों को बचा सकते हैं, चाहे वह ट्री हो, चाहे एनिमल हो, वाटर हो, इलेक्ट्रिसिटी हो, ठीक है। तो थैंक यू आपको सुनने के लिए, और मुझे आशा है कि ये POLLUTION जो चैप्टर है आपको अच्छा से अब समझ में आ गया होगा। इसके बाद का जो पीडीएफ है आपको मिलेगा, आप उसको देखिए, बनाइए, जो क्वेश्चन मिलेंगे आप उस क्वेश्चन को करिए। बहुत बहुत धन्यवाद सुनने के लिए। Thank you so much.